नमस्कर बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पोस्ट ग्राजुएशन म. इंग्लिश सिलबस के एक इंपोर्टन पेपर और उस पेपर का नाम है और उस पेपर का टाइटल है फिल्म थियरी Film theory paper में डाला हुआ एक important film और उस film का title है मला आज हम वो film के बारे में देखेंगे और उस film के story देखेंगे और consider this video as a guide for you to study the story of the plot of the movie मला okay so मला मोवी का डिरेक्टर का नाम है लेनिन राजेंदरन इस मोवी एक मले आणा book titled नश्टपटा नेलामपरी से based है आप सबी मोवी बिल्कुल देखना क्योंकि अगर आप film देखेगा तो अच्छी तरह उस मोवी के story understand होगी उस मोवी के story understand होगा तो then only आप लोगों को अपनी answer paper में अपना answers present कर पाएगा तो मोवी के story देखेंगे movie start करते वक्त हमें क्या देख सकता ही कि movie के heroine, heroine का नाम है सुबद्रा देवी, सुबद्रा देवी अपनी family के साथ एक village में आता है सुबद्रा देवी के family में उसकी पिता और माता है, पिता एक doctor है सुबद्रा देवी एक चोटी लड़की है, वो school में पढ़ता है she is not that small but she is in her teens, okay सुबद्रा देवी एक दिन वहां के एक temple visit करता है और visit करते वक्त सुबद्रा देवी को उस temple के priest के गाना बहुत अच्छा लगा और उस priest का नाम है शास्त्रिगड, okay heroine के role actress named Samyukta Verma play करता है और hero का role Malayalam popular actor Biju Menon play करता है इस movie के hero का role यहां सुबद्रा देवी को शास्त्रिगड के गाना बहुत अच्छा लगता है Biju Menon इस movie में एक music teacher है और Samyukta Verma Biju Menon के साथ गाना, songs learn करने के लिए गाना सीखने के लिए आता है और एक बात कहना है कि Biju Menon को शास्त्रिगड को न्यानम नामक एक लड़की प्यार करता है लेकिन बिजुमेनों को उससे कोई प्यार कोई नहीं है लेकिन न्यानम बिजुमेनों से प्यार करता है न्यानम बिजुमेनों को लेकर न्यानम शास्त्रिगड को लेकर बहुत पोसेसिव है लेकिन सुबद्रयदेवी falls in love with शास्त्रिगड और शास्त्रिगड टू falls in love with सुबद्रादेवी इसके बाद क्या हुआ है कि इन दोनम के रिलेशन्शिप को शास्त्रिगड और सुबद्रयदेवी के रिलेशन्शिप को सुबद्रादेवी की पिता के दियान में माता है और सुबद्रादेवी की पिता को ये रिष्टा अच्छा ना लगा He didn't like his daughter's relationship with शास्त्रिगड इसलिए शास्त्रिगड को ज्यानम नामक लड़की से शादी करवाया इसलिए शास्त्रिगड married हो जाता है इसके बाद सुबद्रादेवी को चंद्रन नामक एक विक्ती से शादी करवाया चंद्रन के बारे में बताये तो चंद्रन is a computer engineer एक दिन चंद्रन सुबद्रादेवी की एक diary एक diary पटता है और diary पटने के बाद उसको अपनी wife में doubt आता है और चंद्रन alcoholic हो जाता है और इसके बाद वो मरता भी है because of his over consumption of alcohol चंद्रन डाइस ओके दन वोट हैपन्स इसके बाद क्या आ चंद्रन के मरने के बाद सुबद्रादेवी शास्त्रिगल के विलेज में लाउट जाता है और ज्यानम से मिलता है इसके बाद शास्त्रिगल से भी वो मिलता है शास्त्रिगल का condition बहुत कश्ट है क्योंकि शास्त्रिगल का wife ज्यानम ज्यानम को mental हो जाता है due to some reasons and she is recovering but ज्यानम is recovering और cancer के कारण शास्त्रिगल को अपना मतुर स्वर lost हो जाता है शास्त्रिगल को गाना नहीं गा सकता because he is affected by cancer यहां हम अगर सुबद्रा देवी की life में थोड़ा analysis करेगा तो हमें understand हुआ है कि सुबद्रा देवी को उसकी life में बहुत सारा things lost हो जुकी है first is उसकी first love that is शास्त्रिगल और next is उसके husband और next is उसका music और उसकी talent of writing so यह सभी सुबद्रा देवी को अपने life में lost हो चुका है और यही है माड़ा movie by Lenin Rajendra का plot summary अगर आप हम revise करेगा तो the movie is about सुबद्रा देवी सुबद्रा देवी एक village में माता है और उनको घाना सीखना, songs सीखना बहुत पसंद है इसलिए उनोने शास्त्रिगल नामक एक music teacher के पास जाकर music सीखता है सीखते वक्त और मिलने वक्त सीखते वक्त उन दोनों प्यार में हो जाता है इसके बाद इन दोनों के रिष्टा सुबद्रा देवी की family में जानने के बाद उसके पिता ज्यानम से शास्त्रिगल के शादी और सुबद्रा देवी को चंद्रन नामक एक वक्ती से शादी करवाता है और इसके बाद सुबद्रा देवी की husband alcohol की addict हो जाकर he dies of over consumption of alcohol अपनी husband के मृत्यू के बाद शास्त्रिगल के village में सुबद्रा देवी जाता है एक और बार मिलने के लिए तबी उसके जान में एक बात आता है शास्त्रिगल को अपनी जिंदगी में बहुत कारियों का नश्ट हो चुकी है एक उसकी सुन्दर स्वर he is affected by cancer so he cannot sing anymore अगला है ज्यानम उसकी पत्नी ज्यानम को mental हो जाता है but she is recovering so his aim in life is to look after her and give her proper treatment that is his aim in life so यही है मला नामग movie Malayalam movie directed by Lenin Rajendra का plot summary अगर आपको इस वीडियो से इस वीडियो आपको useful हो गया तो please do hit the subscribe button and support thanks for watching the video bye bye